हेलो दोस्तों, मैं हूं गौरव एंड इस वीडियो में अपन AWS की एक नई सर्विस लेने वाले हैं और जो सर्विस अपन लेने वाले हैं उसका नाम है IAM, Identity Access Management। अब बात करते हैं कि यार ये सर्विस है क्या चीज़ और इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी। तो यूं मान लीजिए मैं एक कंपनी में हूँ और उस कंपनी का AWS infra मैं मैनेज कर रहा हूँ। अब उस कंपनी के अंदर 200-300 एम्प्लॉइज हैं जो मेरे को डेली रिक्वेस्ट करते हैं, गौरव मेरे को EC2 instance चाहिए, मुझे बकेट क्रिएट होनी चाहिए, या हर एक यूजर को एक अलग सर्विस का एक्सेस चाहिए होगा। समझ में आ रही है आपको ये चीज़? अब मेरे अकेले के हाथ में ये चीज़ नहीं रहेगी कि मैं ये पूरा का पूरा इंफ्रा मैं अकेला कंट्रोल कर लूँ। अब जब ये चीज़ मेरे हाथ में नहीं रहेगी तो मैं क्या करूंगा, मैं टीम बनाऊंगा, अलग-अलग टीम्स बना दूंगा। मेरी टीम में मैंने 10 लड़के रख लिए, एक, एक बंदा मैंने इस चीज़ के लिए रख लिया कि भाई अगर कोई भी EC2 से रिलेटेड रिक्वेस्ट आती है कि भाई किसी भी यूज़र को एक EC2 instance चाहिए, तो पहले तो वेरीफाई कर कि उसकी जो रिक्वेस्ट है वो एक वैलिड रिक्वेस्ट है या नहीं है, या फिर वो लाइक हो सकता है पर्सनल यूज के लिए EC2 instance मांग रहा हो, बट पहले तो वैलिडेट करो कि उसकी जो रिक्वेस्ट है वो एक जेन्युइन रिक्वेस्ट है या नहीं है। अगर जेन्युइन रिक्वेस्ट है और उसको सच में उस एक EC2 instance की नीड है तो क्रिएट करके दो। तो ये काम मैंने पहले बंदे को दे दिया। आप इस चीज को, आपको ये काम करना है, आपको ये EC2 instance create कर करके देने हैं। दूसरे बंदे को मैंने बोला कि अगर कोई भी बंदा मेरे से बोलता है कि मेरे को एक S3 पे बकेट क्रिएट होनी चाहिए, तो अब वापस उसके लिए मैंने एक S3 manage करने के लिए मैंने हो सकता है एक अलग बंदा रख लिया हो, तो S3 को मैनेज करने के लिए एक अलग बंदा रख लिया, ठीक है। जो S3 से रिलेटेड अगर कुछ भी रिक्वेस्ट आ रही है तो उसको वो मैनेज करेंगे। उसके बाद में एक बंदा रख लिया कि आपको VPC Route 53 AWS Lambda से रिलेटेड अगर कोई भी रिक्वेस्ट आ रही है तो उसको आप मैनेज करेंगे। तो मैंने तीन बंदे रख लिए अलग-अलग, बट अब मुझे यहाँ पे ये भी श्योर करना है कि जिस बंदे को EC2 instance बनाने का मैंने एक्सेस दिया है वो S3 या Route 53 को एक्सेस ना कर पाए। तो ये चीज कैसे पॉसिबल है? पहली चीज तो ये देखो कि तीनों के तीनों यूजर अगर कोई भी रिसोर्स क्रिएट हो तो मेरे अपने कंपनी के अकाउंट में क्रिएट होना चाहिए। दूसरी चीज ये कि पहला बंदा जिसको EC2 का परमिशन है वो S3 नहीं क्रिएट करना चाहिए, जिसको S3 का परमिशन है वो EC2 create नहीं करना चाहिए। तो इस तरीके का अगर अपने को चीज मैनेज करनी हो AWS में तो अपन कैसे करेंगे? उस चीज के लिए यहाँ पे आता है IAM, Identity Access Management। अब पिछले वीडियोस में मैंने आपको बताया था कि AWS में आप कुछ भी बनाओ तो आपको रीजन सेलेक्ट करना पड़ता है कि आपको इंस्टेंस बनाना है तो किस रीजन में बनाओगे। अब आप सोचो, अब सेम यही चीज अगर यहाँ पे पॉसिबल हो जाती IAM में, तो सपोज मैंने एक यूजर बनाया सौरव नाम का। अब सौरव नाम का जो यूजर है उसको एक रीजन में परमिशन दे दिया, दूसरे के अंदर नहीं दिया, तीसरे के अंदर नहीं दिया, चौथे में दे दिया, तो इस तरीके की प्रॉब्लम हो सकती थी। या फिर जो भी यूजर बनाया है उसको हर एक रीजन में जाके बनाओ, इस ये चीज ना हो, इस तरीके की प्रॉब्लम ना आए, इसके लिए क्या किया है, ये AWS की जो IAM service है ये एक ग्लोबल सर्विस है। मतलब आपने जो यूजर बना दिया वो हर एक रीजन के अंदर आपको मिलेगा। इतना समझ में आया? अब अपन थोड़ा सा आगे चलते हैं, मैं आपको डैशबोर्ड पे लेके चलता हूँ और वहीं पे ये सारी की सारी चीज करके दिखा दूंगा डायरेक्टली।
तो आपको देखिए यहाँ पे मेरे डैशबोर्ड पे यहाँ पे IAM दिख रहा है आपको। अगर आपको यहाँ पे IAM नहीं दिख रहा है आपके आ, आपके वेब ब्राउजर पे, तो आप क्या कर सकते हैं, सर्विसेज पे जा सकते हैं और यहाँ पे IAM पे जा सकते हैं, या फिर डायरेक्टली आप IAM सर्च कर सकते हैं सर्च बार में एंड आपको ये मिल जाएगा। आप यहाँ पे क्लिक करो। जैसे ही मैं IAM सर्विस के अंदर गया तो आप यहाँ पे देखिए ये नंबर आपको कम या ज़्यादा दिख सकते हैं क्योंकि रोल्स हो सकता है मैंने क्रिएट कर दिए हों, ठीक है। तो इन चीज़ों को मत लेना। यूजर्स देखिए जीरो यूजर है, ग्रुप जीरो है, पॉलिसी जीरो है एंड Identity प्रोवाइडर, ये सब जीरो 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 है। सबसे पहले मैं क्या करने वाला हूँ, मैं एक यूजर बनाने वाला हूँ। याद है आपको मैंने बोला था कि मुझे एक यूजर चाहिए जो केवल और केवल EC2 इंस्टेंस बना सके। यहाँ पे मैं यूजर्स पे क्लिक करता हूँ एंड यूजर्स पे क्लिक करने के बाद में ऐड यूजर पे मैं क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैं ऐड यूजर पे क्लिक करता हूँ तो ये मेरे से उस यूजर की डिटेल्स मांगेगा। तो आप देखिए मैंने इस यूजर का नाम दे दिया सपोज सौरव। तो जो सौरव यूजर है मैं इसको केवल स्टार्टिंग में तो मैं कोई परमिशन नहीं दूंगा एंड बाद में आपको मैं केवल EC2 की परमिशन देके बताऊंगा। एंड एक्सेस में देखिए आप पासवर्ड एक्सेस देता हूं, जिससे क्या होगा कि AWS कंसोल से यूजर इसको लॉगिन कर सके। ये प्रोग्रामेटिक एक्सेस क्या है इसके बारे में अपन आगे बात करने वाले हैं। पासवर्ड एक्सेस सिंपली ये है कि जो यूजर है वो खुद का यूजर नेम डालेगा और पासवर्ड डालेगा और वो लॉगिन कर पाएगा खुद को। कस्टम पासवर्ड मैं यूज कर लेता हूं यहाँ पे, ठीक है। मैंने मेरा यहाँ पे कस्टम पासवर्ड डाल दिया। जब मैंने कस्टम पासवर्ड यहाँ पे डाला तो इसके बाद में क्या है, user must create new password, मतलब जैसे ही यूजर लॉगिन होगा तो उसके बाद में उसको बोलेगा कि भैया पासवर्ड चेंज करो, क्योंकि अब मैंने पासवर्ड सेट किया तो मुझे सबके पासवर्ड पता होंगे ना, तो ये चीज मुझे भी नहीं पता होना चाहिए किस यूजर का क्या पासवर्ड है, उसके लिए ये चीज है। बट मैं यहाँ पे इसको अनचेक कर देता हूँ, यही उसका पासवर्ड रहेगा। नेक्स्ट परमिशन, जो भी यूजर रहेगा उसको आप क्या क्या परमिशन दोगे। अभी के केस में मैंने जो सौरभ यूजर बनाया मैं इसको कुछ भी परमिशन नहीं दे रहा। ये मैं इसलिए नहीं दे रहा कि आपको पता रहे कि बाय डिफॉल्ट कौन सी परमिशन अटैच होती है यूजर को। आप टैक्स दे सकते हैं, मैं टैक्स वगैरह भी नहीं दे रहा। This user has no permission, yes अपन ने जान चला के ये किया है। एंड मैंने क्रिएट यूजर पे क्लिक कर दिया है। जैसे ही मैंने क्रिएट यूजर पे क्लिक किया तो देखो इसने मेरे को एक यूआरएल दिया है कि इस यूआरएल को एक्सेस करो और इस यूआरएल के अंदर आपको आपने जो यूजर बनाया उसकी डिटेल्स डालनी है। या और यहाँ पे देखो सेंड मेल, आप मेल भी कर सकते हो यूजर को, तो उसको क्या है, उसको उसकी डिटेल्स मेल हो जाएंगी। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे इसको मैं ओपन करता हूँ इनकॉग्निटो में, कॉपी लिंक एड्रेस, एंड मैंने ये यूआरएल कॉपी किया। तो मेनली इस यूआरएल के अंदर जब भी आप साइन कर साइन इन करते हैं, राइट, देखो अब तक आप जब भी साइन इन करते थे तो आपको इस तरीके का डैशबोर्ड आता था, और अब जब आप IAM पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको अकाउंट नंबर डालना है, जो मेनली आपका अकाउंट नंबर ये है, जो ये स्टार्टिंग के जो डिजिट है ना, तो जो आपका जो अकाउंट नंबर है वो मेनली ये जो दिख रहा है आपको ये ये डिजिट, ये आपका अकाउंट नंबर है, तो इसको आप डाल दो एंड नेक्स्ट पे क्लिक करो। जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो अब ये जो अकाउंट है, इस अकाउंट के अंदर आपने जो यूजर क्रिएट किया था ना, यहाँ पे आपको उसका नेम देना है। तो बेसिकली आप जब ये यूआरएल एक्सेस करोगे तो भी आप सेम उसी जगह पहुंचोगे, और जब आप like log in with IAM पे क्लिक करोगे एंड अकाउंट आईडी डाल दोगे तो भी आप सेम जगह पे ही पहुंचोगे। मैंने पासवर्ड डाल दिया एंड मैं साइन इन पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैंने साइन इन पे क्लिक किया तो आप देखिए मैं लॉग इन हो चुका, दिख रहा है आपको, मैं यहाँ पे लॉग इन हो गया। चलो अब इसकी कोई सर्विस एक्सेस करने का ट्राई करते हैं। मैं EC2 पे क्लिक करता हूँ और आप देखिए यहाँ पे क्या आता है, दिख रहा है आपको एरर एरर एरर, आप कुछ भी व्यू नहीं कर पाएंगे। EC2 इंस्टेंस रनिंग में यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो भी देखिए कुछ भी नहीं, you are not authorise to perform this action. इतना समझ में आया? आई होप आपको ये चीज समझ में आई होगी। चलिए अब मैं क्या करता हूँ, ये जो यूजर अपन ने बनाया था ना, इसको एक पॉलिसी अटैच करते हैं जिसके अंदर ये EC2 से रिलेटेड सारे के सारे एक्शन परफॉर्म कर पाए। कैसे होगा, वापस चलते हैं इस सौरभ यूजर में। तो बैक गया मैं, बैक गया, मैंने सौरभ यूजर को सिलेक्ट किया। तो जब आपने सौरभ यूजर सेलेक्ट किया तो आपको नीचे दिख रहा है ऐड परमिशन, आप यहाँ पे परमिशन ऐड कर सकते हैं। अटैच एग्जिस्टिंग पॉलिसी पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ EC2। जैसे ही आप EC2 सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पे देखो EC2 के ये सारे के सारे चीज आ गई, EC2 read only access, EC2 full access. तो मैं क्या करने वाला हूँ, इसको फुल एक्सेस देना हूँ जिससे सौरभ यूजर जो है वो मशीन्स बना सके। फुल एक्सेस दे दिया तो रीड की परमिशन भी इसको मिल जाएगी। और आप नीचे देखिए तो इसको ये सारी की सारी परमिशन, पॉलिसी समरी आप देखिए तो इसको ये छह परमिशन मिलेगी, ऑटो स्केलिंग का फुल एक्सेस मिलेगा। बेसिकली ये जो सारे रिसोर्सेज हैं इनके एक्सेस मिलेंगे जो आपको यहाँ पे लिखे हुए हैं। मैं क्या करता हूँ, रिव्यू करता हूँ एंड ऐड परमिशन पे क्लिक कर देता हूँ। तो अभी आप देखिए जो सौरभ यूजर है, इस सौरभ यूजर के अंदर ये पॉलिसी जो है ये अटैच हो गई। पॉलिसी एक तरीके से परमिशन है जो आप यूजर को देते हैं, ठीक है। एंड जब भी आप कोई भी परमिशन देते हैं तो उसको आप दो तरीके से दे सकते हैं। आप यहाँ पे देखिए जेसन, लाइक या तो आप ऐसे सेलेक्ट कर लीजिए जैसे मैंने आपको सेलेक्ट करके बताया, या फिर आप जेसन के हेल्प से भी कर सकते हैं। तो आप जेसन में देखिए यहाँ पे, तो बेसिकली ये बताने वाला है कि EC2 के जितने भी रिसोर्सेज हैं उसके ऊपर आप अलाउ कर रहे हैं एक्शन, जो भी आपका एक्शन रहेगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए एक्शन जो रहेगा ना यहाँ पे EC2, तो यहाँ पे like read EC2 read access, EC2 write access, तो EC2 के सारे के सारे परमिशंस वो अपन यहाँ पे अलाउ कर रहे हैं। लेट मी जस्ट, अपन क्या करते हैं, अपन क्या करते हैं एक नया एक्शन ऐड करता हूँ, वहां पे आपको ये चीज ज्यादा इजीली समझ में आएंगी। EC2 का जो फुल एक्सेस दिया है, मैं यहाँ पे एक परमिशन ऐड करता हूँ, IAM की करता हूँ, और वो भी केवल रीड ओनली परमिशन देता हूँ।
देखिए IAM read only access, review and add permission. तो अभी जो सौरभ यूजर है इसको दो परमिशन अपन ने अटैच करवा दी है, दो पॉलिसीज अपन ने अटैच करवा दी है। पहली तो EC2 का फुल एक्सेस और IAM का रीड ओनली एक्सेस। तो इसका जेसन आप देखिए, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बेसिकली ये अलाउ कर रहा है इन सारे एक्शंस को IAM रिसोर्सेज के ऊपर। और ये जो चीज़ है ये वर्जन है आपका API का वर्जन। तो मैं क्या करता हूँ, इसको जस्ट बैक जाते हैं अपन। अभी आपने सौरभ यूजर को आपने ये दो पॉलिसीज अटैच करवा दी, तो अब अपन क्या करते हैं, सौरभ यूजर में चलते हैं वापस और वहां पे देखते हैं कि अभी वहां पे वो EC2 इंस्टेंस क्रिएट कर पा रहा है पहली चीज, और IAM रोल्स को रीड कर पा रहा है क्या वहां पे। तो आप ये देखिए, ये, ये यहाँ पे है सौरभ यूजर, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पे अभी तक एरर आ रही है कि you are not authorise to perform this action. अब मैं इस पेज को रिलोड करता हूँ और अभी देखना कि यहाँ पे क्या, क्या आता है। यहाँ पे जो ये मैसेज आता है ये क्या मैसेज आता है। Let me just refresh this page. No instance, right, आपके पास कोई इंस्टेंस नहीं है। अब आप चाहो तो इंस्टेंस क्रिएट कर सकते हो, ये चीज मैं आप पे छोड़ रहा हूँ, ये चीज आपको चेक करनी है। अब अपन क्या करते हैं, अब अपन चलते हैं IAM रोल पे। सौरभ यूजर को अपन ने IAM की परमिशन भी दी थी कि वो रीड कर सकता है डेटा यहाँ से। दिख रहा है आपको, एक यूजर है जो भी है सौरभ यूजर है। Let's try to add one more user from here. Add user पे मैंने क्लिक किया, नाम डाल देते हैं test user, password and next permission, सब चीज ऐसे के ऐसे छोड़ देता हूँ, रिव्यू एंड क्रिएट यूजर पे क्लिक करता हूँ। आप देखिए unable to create user, permission ही नहीं है अपने पास। इतना समझ में आ गया आप लोगों को? चलिए आगे बढ़ते हैं। इतना समझ में आ गया आप लोगों को कि भाई आप परमिशन यहाँ से डिसाइड कर सकते हैं। मैं एक यूजर वापस से क्रिएट करके बताऊंगा और क्रिएट करते टाइम पे ही आपको पॉलिसीज अटैच करके दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो सौरभ यूजर से तो मैं वापस मिनिमाइज हो जाता हूँ, वापस से मैं रूट यूजर से आ चुका हूँ। ऐड यूजर एंड जो ये मैं यूजर ऐड करने वाला हूँ इसका नाम दे रहा हूँ मैं टेस्ट यूजर, पासवर्ड, नेक्स्ट। तो आप देखिए यहाँ पे सेट परमिशन, जब ये यूजर क्रिएट हो रहा है तो उस टाइम पे ही आप परमिशंस दे सकते हैं, जैसे अपन ने पहले के वीडियो में, सॉरी जो अपन ने थोड़ी देर पहले दी थी, like E C, E C two full access, right, और S three read only access. तो ये सारी चीज़ें AWS की अलग-अलग सर्विसेज हैं। जैसे जैसे मैं आपको पढ़ाऊंगा वैसे वैसे ये चीज़ आपको पता चलती रहेंगी। Okay, and like IAM read only access, तो ये जो सारी चीज़ें यहाँ से मैं ये पॉलिसी सिलेक्ट कर सकता हूँ। तो ये सारी की सारी पॉलिसीज मैंने अटैच करवा दी यहीं पे। नाउ क्लिक करता हूँ मैं टैग पे, टैग्स आप दे सकते हो, मैं ये चीज़ छोड़ रहा हूँ वैसे के वैसे। तो ये जो टेस्ट यूजर बनेगा उसको ये सारी की सारी परमिशंस रहेंगी। क्रिएट यूजर, ठीक है दोस्तों, तो ये दो यूजर तो अपन ने क्रिएट कर दिए हैं। अगले वीडियो में क्या बात करेंगे, अगले वीडियो में अपन बात करने वाले हैं ग्रुप्स के। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।